चैनेई सोपर किंग्स के साथ एक बार फिर से जुड़ेंगे सुरियस रेना खुद चैनेई सोपर किंग्स के CEO ने किया बड़ा खुलासा जानेंगे क्या है पूरी खबर चैनल को सब्सक्राइब करें किर्केट से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जोईन कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगी अगर आप चाहते हैं कि चैनेई सोपर किंग्स के साथ सुरियस रेना एक बार फिर से जुड़ें हाला कि आईपियल 2022 में ना तो चैनेई सोपर किंग्स ने और ना ही बाकी टीमों ने सुरियस रेना पर भरोसा जताया था इसी बज़ें से सुरियस रेना आईपियल 2022 में नहीं खेले थे लेकिन अब यहाँ पर सुरियस रेना के फैंस के लिए एक अच्छी ख़वर आ रही है सुरियस रेना आईपियल 2023 में बापसी कर सकते हैं ना सिर्फ सुरियस रेना बापसी करेंगे बलकि वो चैनेई सोपर किंग्स की तरब से दोबारा खेलते हुए नज़राएंगे तब सुरियस रेना महिंदर सिंग ध्वनी के साथ भी नज़राए थे अगर सुरियस रेना की चैनेई सुपर किंग्स की टीम में बापसी होती है तो सुरियस रेना के फैंस के लिए इससे अच्छी ख़वर नहीं हो सकती आपको क्या लगता है क्या सुरियस रेना की चैनले की टीम में बापसी होनी चाहिए आप अपनी राए नीचे कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें